जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study Funda Defence में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CDS 1 2024 के एग्जाम्स के बारे में। इसमें जो हमारे पॉलिटी के क्वेश्चंस आए थे उसका सोर्स क्या है, ठीक है। हम ये भी देखेंगे कि कितने टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस थे, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फाइनली हमें कौन सी बुक फॉलो करनी चाहिए at the end, right. So as कि हमारा जो अगला सीडीएस होने वाला है या अपकमिंग जो आपके एग्जाम है उसकी भी पॉलिटी की बहुत अच्छे से हमारी प्रिपरेशन हो सके। सो ओवरऑल अगर यहाँ पे हम पिछले पाँच साल में CDS exams का ट्रेंड देखते हैं, CDS 1 as well as CDS 2, तो कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस अभी तक आए हैं। तो आप यहाँ पे देखते हो कि 2019 में CDS 1 में 10 क्वेश्चन के आसपास आए थे, 15 क्वेश्चन हुए, 20 में लगभग 17 क्वेश्चंस थे, then 18 17, 2022 में फिर 19 क्वेश्चन है, तो CDS 2 में 2022 में ही अगेन यहाँ पे हमें 11 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। 23 में आप देखोगे अगेन समवॉट 11 क्वेश्चंस के अराउंड थे हमारे, कभी ये नंबर कम भी हुआ है। और अगर इस बार आप देखते हो सो ओवरऑल हमारे पास ग्यारह क्वेश्चंस थे, ठीक है, पॉलिटी के। तो इस पॉलिटी का सोर्स क्या है, क्या हमें पढ़ना चाहिए सीडीएस के लिए। जैसे कि आपने देखा है कि जो लेवल है वो एक अच्छा खासा लेवल है हमारे CDS एग्जाम्स का भी, ओके। एंड बहुत सारे जो क्वेश्चंस थे इस बार आपने देखा होगा कि क्वेश्चंस जो थे वो एकदम डायरेक्ट नहीं थे, वन लाइनर अगर आप देखते हो या फैक्चुअल क्वेश्चंस थे ये थोड़े कम थे या बहुत ही कम थे। आप देखोगे कि आपको एक अच्छा एक अप्रोच होना चाहिए, ठीक है, आपकी एक रैशनल थिंकिंग होनी चाहिए, उस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम किए गए थे। बात करेंगे सोर्स की, जो हमारा पहला क्वेश्चन था ये क्वेश्चन था हमारा पार्ट थ्री के ऊपर। पार्ट थ्री हमारा कौन सा है, that is fundamental right, okay, कि fundamental under part three of the constitution of India individual can enforce rights guaranteed by this part when they are violated by the action of government authority, whereas second statement is under part 3 of the Constitution of India individual can enforce rights guaranteed by this part when they are violated by not only the action of the government authority but also by its inaction. Okay, so ये क्वेश्चन हमारा है किस टॉपिक का, फंडामेंटल राइट। गाइस देखो, एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि आर्टिकल एक से लेके आर्टिकल इक्यावन, इक्यावन और इक्यावन ए, इसमें आ जाता है हमारा chapter one part one union and its territory. इसमें आ जाता है हमारा fundamental rights, fundamental duties, DPSP, then इसमें आता है हमारा सिटीजनशिप। ये टॉपिक आपको बहुत अच्छे से करने ही करने चाहिए, ठीक है। हर बार आप देखोगे इसमें से दो तीन क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो पॉलिटी में अगर आप सिर्फ ये एक से इक्यावन तक आर्टिकल करते हो, आप दो तीन क्वेश्चन सॉल्व करने की कैपेबिलिटी आप में आ जाती है। बात करेंगे, ये जो कंसेप्ट है बहुत अच्छा दिया गया है हमारे लक्ष्मीकांत में, लेकिन अगर आप देखते हो कि अगर ये जो क्वेश्चन है ये सिर्फ लक्ष्मीकांत पढ़ने से ही हो जाएगा क्या, नहीं, आपको ना एक इन डेप्थ नॉलेज भी चाहिए कि यार एक्चुअली फंडामेंटल राइट्स होते क्या है, है ना, आपको उसका इन डेप्थ नॉलेज पता होना चाहिए। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये जो क्वेश्चन है ये आपको एज इट इज़ लक्ष्मीकांत में मिल जाएगा, ठीक है। एज इट इज़ अगर आप देखने जाओगे तो एज इट इज़ तो नहीं मिलेगा, लेकिन इसका जो कंसेप्ट है, ठीक है, ये हम बहुत अच्छे से समझ सकते हैं इस बुक को रीड करने से। ओके, सो जस्ट हमें ऊपर ऊपर गो थ्रू नहीं करना है, हर एक आर्टिकल की हमें जड़ तक पहुंचना है, राइट। सो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन को हम लक्ष्मीकांत के थ्रू सॉल्व किया जा सकता है, राइट। तो आपको ना ये चीज़ भी समझनी है कि आपको एक रैशनल अप्रोच आपका होना चाहिए। यहाँ पे सही आंसर इसका सी होगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, which of the following statement with respect to right to have a legal aid is are correct. Okay, so under the constitution of India it is given under the directive principle of state policies. Again किस, किस टॉपिक से रिलेटेबल है ये? तो पहली तो चीज़ ये है कि ये है डीपीएसपी से रिलेटेड है ना। सेकेंड स्टेटमेंट क्या है, it is the duty of the police to inform the nearest legal aid committee immediately after the arrest of a person. सही आंसर इसका ए होगा। बात आती है डीपीएसपी, ठीक है, डीपीएसपी अगेन ये बहुत ही ब्यूटीफुली समझाया गया है हमारे लक्ष्मीकांत बुक में। सेकेंड चीज़, क्या आपको ये statement as it is Laxmikanth में मिलेगी क्या? तो बिल्कुल नहीं, एज इट इज़ नहीं मिलेगी, ठीक है। लेकिन आप इतने, अगेन वही चीज़ है, आप में इतनी समझ आ जाएगी कि आप डीपीएसपी को किस तरीके से यूज़ कर सकते हो, कैसे उसे समझ सकते हो, ये आपको लक्ष्मीकांत पढ़ने से बिल्कुल समझ में आएगा, ठीक है। तो ये इसका एक अच्छा सोर्स है, ठीक है। मैं आपको बस बता रहा हूँ कि ज़्यादातर अगर आप लक्ष्मीकांत रीड करोगे तो क्या आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हो या नहीं कर पाते हो, वो अगर आप इस चीज़ पे पढ़े हो ना कि यार ये लाइन मुझे जिस बुक में मिलेगी ना मैं वही बुक पढ़ूँगा, ठीक है, तो ये इस वीडियो का पर्पस ही नहीं है। ओके, सो अगेन हाँ, ये चीज़ हम लक्ष्मीकांत से सीख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आता है हमारा, in a, in a Special Marriage Act in India, the Special Marriage Act protects an individual if one enters into an interreligious marriage. Second is that right to marry a person of one's choice is an integral part aspect of one's fundamental right under Article 22 of the Constitution of India. The Universal Declaration of Human Rights also resonates marital rights of every adult consenting individuals, right? Again ये जो आप टॉपिक है यहाँ पे मैं आर्टिकल 21 दिखता है जो कि राइट टू लाइफ से बात करता है और ये हमारा फंडामेंटल राइट। इस फंडामेंटल राइट को भी हम लक्ष्मीकांत से अच्छे से समझ सकते हैं। देखो तीन क्वेश्चंस हो गए आपके, अभी एक से इक्यावन में इसी आर्टिकल के अंदर हमें मिल जाएंगे बहुत सारे क्वेश्चन, ठीक है। तो अपना ये जो चीज़ है अगेन फंडामेंटल राइट है, लक्ष्मीकांत से बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो। ये जो मैंने कटआउट लगाए हैं ये भी लक्ष्मीकांत के ही है, ओके। हाँ अगेन ये जो चीज़ है ये एज सच वहाँ पे मेंशन नहीं है इस बुक में, ठीक है, ये भी चीज़ आपको वहाँ पे मेंशन नहीं है, राइट। बट हाँ ये बुक हमें हेल्प करेंगी यार एक कंसेप्ट बिल्डअप करने में, क्लियर।
अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, which one of the following is not under the jurisdiction of protection of human right act. Okay, तो ये हमारे कुछ ऑप्शंस है, सही आंसर इसका डी होगा। बात करते हैं कौन सी बुक है, अगेन इट इज़ लक्ष्मीकांत। ठीक है, लक्ष्मीकांत में properly state human right commission है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, जहाँ पे लिखा गया है कि protection of human right act 1993 provides for the creation of not only NHRC but also state human right commission. Clear है? तो हाँ, ये दो चीज़ों का तो मेंशन उसमें क्लियर कट है, सही आंसर इसका डी होगा। बट हाँ, ये चीज़ हमें इस बुक में मिल सकती है। तो अगेन हमने यहाँ पे सोर्स लगाया है, मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि यार एज इट इज़ लाइन उठाई गई है, ठीक है, तो ये चीज़ का आप ध्यान रखोगे। बट हाँ, लक्ष्मीकांत हमें पॉलिटी के लिए बिल्कुल फॉलो करनी चाहिए। अगला हम देखते हैं the forty eight amendment act of the constitution of India, following was were inserted into the preamble. तो इसका भी जो सोर्स है हमारा लक्ष्मीकांत है, चैप्टर का नाम है प्रियम्बल, जहाँ पे हमें ये चीज़ देखने को मिल जाएगी। क्लियर है? तो ये कटआउट भी लक्ष्मीकांत का है। सो लक्ष्मीकांत अगेन देखो प्रियम्बल है, जब हम एक से इक्यावन तक के आर्टिकल आप पढ़ोगे लक्ष्मीकांत के तो ये चैप्टर भी उसमें आएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि एक से इक्यावन के बीच में प्रियम्बल कहीं आता है, ठीक है, बट हाँ प्रियम्बल जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक प्रीफेस भी है, समरी है, आईडी कार्ड है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की, तो इससे भी क्वेश्चन आया है। सो हाँ, लक्ष्मीकांत रीड करेंगे। अगला क्वेश्चन है बी आर अंबेडकर जी ने किस आर्टिकल को heart and soul of the constitution का है। So again easy question, same article देखो वन टू फिफ्टी वन के बीच में ही है, ठीक है, प्लीज़ स्किप नहीं करना है ये चीज़। अगेन लक्ष्मीकांत का चैप्टर है फंडामेंटल राइट, वहाँ आपको मिल जाएगी। So it is the, here it is written, it is the very soul of constitution and very heart of it. तो देखो अब आपको समझ में समझ आ रहा होगा कि जब आप कोई बुक पढ़ते हो तो आपको किस आ, किस डेप्थ में हर एक सेंटेंस को आपको कितने आ, कितने कॉन्शियस के साथ आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट आप देखते हो who among the following filed the writ petition that led to the famous verdict of Supreme Court of India recognizing the right to privacy as a fundamental right. ठीक है, तो अगेन ये चीज़ भी, ये सारे कटआउट्स है। लक्ष्मीकांत का जो लेटेस्ट अपडेट है, पर्पल कलर की बुक है, उसमें एक नया चैप्टर इन्होंने ऐड किया है, landmark judgement and their impact. अब ये जो लैंडमार्क जजमेंट इम्पैक्ट है, ये अगर आप देखोगे करंटली यूपीएससी बहुत ज़्यादा पूछ रहा है। सिविल सर्विस का एग्जाम हो, चाहे पिछले साल का सीएपीएफ का एग्जाम हो, ठीक है, वहाँ पे भी एक जजमेंट पूछा गया था। इसके पहले भी जितने बहुत सारे हमारे एग्जाम्स हुए वहाँ पे भी जजमेंट के बारे में पूछा जाता है, ठीक है, तो ये चीज़ है। सो आपको ये जजमेंट का आइडिया होना चाहिए। सेकेंड चीज़, जब आप करंट अफेयर पढ़ते हो ना, हमें पता है कि यार सीडीएस के लिए तो हमें करंट अफेयर स्किप नहीं करने। करंट अफेयर जब आप पढ़ते हो तो आपको पता है कि आजकल जो हमारा supreme court of supreme court of India है, जो सुप्रीम कोर्ट है वो कितना ज़्यादा एक्टिव है, है ना। तो ऐसे बहुत अच्छे अच्छे जजमेंट्स वो पास करता है, तो हमें थोड़ी सी एक अवेयरनेस होनी चाहिए, राइट। सो अगेन येस, ये भी जो बुक है ये लक्ष्मीकांत ही है, जहाँ से आप ये क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो।
अगला हम देखते हैं as per the state list के बारे में पूछा है, seventh schedule of the constitution के बारे में पूछा है, तो कौन कौन सी चीज़ उसके अंदर आती है, ठीक है। Tax on agricultural income, duties in respect of succession, state duty. So आप देखोगे यहाँ पे एज इट इज़ ये आपको देखने को मिल जाएगा टैक्सेस ऑन एग्रीकल्चरल इनकम, तो ये रहा taxes on agricultural income statement number one. Second है duties in respect of succession of agricultural land, so here it is duties in respect of succession of agricultural land statement number two. State duty in respect of agricultural land, ये है हमारा तीसरा। क्या कहूँ अब मैं, ठीक है। अगेन क्या है ये, हमारी लक्ष्मीकांत बुक, ठीक है। लक्ष्मीकांत बुक लास्ट में अपेंडिक्स दिया गया है जहाँ पे स्टेट लिस्ट में क्या क्या आता है, कॉन्करेंट लिस्ट में क्या है, यूनियन लिस्ट में क्या है, उसमें आया। तो यहाँ पे सही आंसर इसका होना चाहिए, सही आंसर इसका आ, होना चाहिए हमारा डी। क्लियर। तो अगेन सोर्स क्या है इसका, लक्ष्मीकांत है, राइट। तो अभी तक देखो हमने जो कितने क्वेश्चंस देखे हैं उन सभी का हमें सोर्स लक्ष्मीकांत मिलता है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी थे फिलोसॉफिकल बेस्ड कि which among the following is not correct in the world politics, hard power can be exercised by both state and other actors involving the use of threat or coercion. Globalization is necessarily economic or not cultural. The word, the term Washington Consensus refers to a policy that seeks intervention in the market. Uh, autarky is generally understood as an economic self-sufficiency. ठीक है, सो अब ये फिलोसॉफिकल बेस्ड क्वेश्चन है, राइट। uh, इसका एज सच हमारी लक्ष्मीकांत में कोई इसका मेंशन नहीं है, ठीक है। बट ऐसे एक दो क्वेश्चंस आते रहते हैं हर बार कि टोटालिटेरियन क्या होता है, ऑटोक्रेसी क्या होता है, थियोक्रेसी क्या है। सो ये सारी चीज़ ना आप पीवाईक्यू के बेसिस पे, पीवाईक्यू के एटलीस्ट जो पीवाईक्यू में आ चुका है वो कंसेप्ट आप पढ़ सकते हो, ठीक है। तो इसका एज सच हमें तो कोई सोर्स मिला नहीं है। हाँ, एक आपको प्रॉपर ये टर्म्स का पता होना चाहिए कि यार ऑटार्की क्या होता है, जैसे डेमोक्रेसी हम सभी को पता है, ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, क्या ग्लोबलाइजेशन सिर्फ इकोनॉमिक की वजह से ही होता है, कल्चरली होता है नहीं होता है, हार्ड पावर किसे कहते हैं, सॉफ्ट पावर किसे कहते हैं, ठीक है। हार्ड पावर मतलब क्या होता है, जहाँ पे हम वेपन्स का यूज़ करते हैं, राइट, मिलिट्री का यूज़ करता है। सॉफ्ट पावर क्या होता है, सॉफ्ट पावर मतलब जो हम इंटेलेक्चुअल गेम्स होते हैं, ठीक है, सॉफ्ट पावर। देन अभी एक करंट अफेयर में टर्म आया था smart power. Soft power generally क्या होता है, डिप्लोमेसी कह सकते हो, ब्यूरोक्रेसी कहते हो, ठीक है। वैसे एक स्मार्ट पावर होता है, ओके। तो ये सारी चीज़ ना हमें करंट अफेयर के थ्रू देखने को मिल सकती है। अगली चीज़ जीएसटी के ऊपर क्वेश्चन था, ठीक है। अब इसे आप इकोनॉमी में भी इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है, आप इसे पॉलिटी में भी इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। आप चाहो तो इसे करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख सकते हो, ओके, कि क्योंकि हर बार टैक्स रेट जो है वो कम होते हैं, कभी ज़्यादा होते हैं, कुछ चीज़ जीएसटी में इंक्लूडेड होती है, कुछ नहीं होती है, है ना। सो ये कुछ चीज़ है। So overall at the end अगर मैं आपसे कहूँगा कि अगर आप पूछते हो कि ओवरऑल सोर्स क्या होना चाहिए, ठीक है यार, देखो जो बेसिक फाउंडेशन आपका जो बिल्डअप करेगी ना वो तो हमारी ये बुक ही करेगी, एम लक्ष्मीकांत, राइट। इसको भी आप सेलेक्टिवली पढ़ सकते हो, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो आप कर सकते हो, क्या आपने स्किप कभी नहीं करना है, प्रियम्बल एक दो पेज का टॉपिक है, बहुत ईजी है, स्कूल में हम प्रियम्बल गाते रहते हैं, हर एक वर्ड का मतलब पता होना चाहिए। Second union and its territory. Third क्या हो जाएगा, थर्ड हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है सिटीजनशिप, ठीक है, सिटीजनशिप। देन है हमारा fundamental right, DPSP and fundamental duties. ये वो श्योर शॉर्ट टॉपिक्स हैं, इसको बहुत अच्छे से, सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं यार, वैसे भी हमें हमारे बेसिक राइट्स क्या है ये पता होने चाहिए। ये बुक हमें बहुत हेल्प करती है हमारा बेस बनाने के लिए। तो एक मस्ट रीड अगर मैं आपसे कहूँगा cds exam के लिए, ठीक है। सो एक लक्ष्मीकांत है एंड साथ ही साथ आपको सारे पी वाई क्यू सॉल्व करने हैं यूपीएससी, CDS के, एनडीए के, सीएपीएफ के।